Welcome to Lily artist fabric works. तो ये देखिए, आज मैंने पेंट और ब्रश के साथ क्या रखा है, एक सीज़र और रिबन। तो मैं इससे क्या करने वाली हूँ और हमारे पास एक निडल भी है। तो सबसे पहले मैं कलर आपको दिखा दे रही हूँ बॉटल। आप इसको पॉज करके आप कलर का नेम रीड कर लीजिएगा ताकि आपको कलर कॉम्बिनेशन जो होता है वो आराम से समझ आ जाए और आपको परचेज़ करना हो तो आप परचेज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब आज मैं आपको कुछ डिफरेंट बताने वाली हूँ। तो देखते हैं, अब इतना सारा सामान है तो मैं कुछ यूनिक करने वाली हूँ। I hope कि कलर आपको समझ आ गया होगा। तो देखिए, ये रिबन है, ये आपको मार्केट में ईज़िली मिल जाएगा और आपके पास जो भी सीज़र हो आप यूज़ कर सकते हैं। और हमें चाहिए एक निडल। अब देखिए मैं करती क्या हूँ और आज मैं आपको बहुत ही क्रिएटिव आइडिया बताऊंगी कि किस तरीके से आप एम्ब्रॉयडरी एंड painting को मिक्स करके बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दो फ्लावर जो है मैंने पहले से रिबन से बना लिया है और उसमें कली भी। अब मैं जो नेक्स्ट बनाना है वो आपको दिखाऊंगी बना के, क्योंकि मैं आपको सारा स्टेप वाइज दिखाती हूँ तो वो वीडियो लेंदी हो जाता और मुझे मेन आपको painting दिखानी है तो फिर, लेकिन मैं आपको एक फ्लावर बना के भी दिखा दूंगी कि किस तरीके से आपको बनाना है रिबन से। और उसके बाद जो भी हम करेंगे स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, तो वीडियो कंप्लीट देखिए, बिल्कुल स्किप मत करिएगा। और आपको अगर मेरे एफर्ट्स पसंद आते हैं आपको painting सिखाने के लिए, जो भी मैं आपके लिए कंटेंट लाती हूँ, तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। देखिए जहाँ पे मुझे बनाना है फ्लावर रिबन से, तो वहाँ पे मैंने सर्कल ड्रॉ कर लिया, एक छोटा और एक बड़ा। आप गौर से देखेंगे तो आपको दिखेगा मैंने हल्का हल्का बस निशान लगाया है। और देखिए इस तरीके से हम अपनी एक एक पेटल बनाएंगे। देखिए आपने पहले इस तरीके से लिया और अब हम निडल को डालेंगे जो हमने आउटर सर्कल अपना ड्रॉ किया है उस, उसके बाउंड्री पे, और उसके बाद इसको पुल करेंगे। रिबन ध्यान हमें रखना है कि ये जो हमारा पेटल है वो सही सही बैठे, सीधा बैठे। इस तरीके से फिर हम खींच के इसको सेट करेंगे और वन बाय वन इसी तरीके से बनाना है हमें। आइए कुछ और पेटल बना के देखते हैं। जहाँ पे आपको लगेगा कि आपका रिबन ट्विस्ट हो रहा है वहाँ पे आप हाथ से उसको ठीक कर लेंगे ताकि आपकी पेटल बहुत ही अच्छी सी बन जाए। और इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप हम अपने फ्लावर को रिबन से बना लेंगे, रिबन और निडल के हेल्प से। और ये हमारा कॉटन क्लॉथ है। इस तरीके से आप बनाएंगे आपका बन जाएगा। बहुत ही अच्छा लगता है ये वर्क अगर आप ट्राई करेंगे। अब देखिए जहाँ जहाँ पे भी मुझे फ्लावर चाहिए था मैंने रिबन से बना लिया है। देखिए ये सारे फ्लावर। अब हम डिज़ाइन को कनेक्ट करेंगे। देखिए मैं पेन से यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ ताकि आपको दिखे।
और ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा। मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आपको समझ आए अच्छे से कि मैं डिज़ाइन को किस तरीके से कनेक्ट कर रही हूँ। तो ये मैंने कली बनाई थी रिबन से एक एक पेटल की। अब मैं फ्लावर को एक दूसरे में ज्वाइन करूँगी और किस तरीके से डिज़ाइन बनाते हैं, ये चीज़ आप यहाँ ध्यान से देखिए। आपको इसी वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो ज़रूर लाइक करें, कमेंट में मुझे बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में जिनको क्रिएटिविटी में इंटरेस्ट है उनके साथ शेयर करें। देखिए, बेसिक हमने पेन से ड्रॉ कर लिया था, ये मैं इसको रिपीट कर देती हूँ, आपको दिख नहीं रहा होगा। देखिए, इस तरीके से जो हमने बेसिकली इसको सारे फ्लावर को और कली को एक दूसरे में ज्वाइन कर दिया है। अब हम इसमें लीफ बना रहे हैं। तो इसी तरीके से जब हम बनाते हैं तो हमारी बहुत ही ब्यूटीफुल सी डिज़ाइन बन के तैयार होती है। तो चलिए अब मैं स्टेप बाय स्टेप इसमें सारी लीव्स को ड्रॉ कर देती हूँ, जहाँ जहाँ मुझे लग रहा है कि यहाँ लीव्स होनी चाहिए। देखिए इस तरीके से हम डिज़ाइन को एक दूसरे से ज्वाइन कर देंगे बाय लाइंस एंड लीव्स। देखिए ये हमारी डिज़ाइन है। अभी मैं इसको जब पेंट करूँगी तो आपको अच्छे से विजिबल होगा। अभी देखिए मुझे नीचे के साइड पे भी यहाँ दो लीव्स चाहिए थी तो मैंने उसको ड्रॉ कर लिया है। अब मैं पेंट करना स्टार्ट कर रही हूँ। पेंट्स की बॉटल का जो भी जो कलर के नेम से मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखा दिया था तो वहाँ से आप पढ़ सकते हैं अगर आपको परचेज़ करना है। ये हम यूज़ करें light green, round brush use कर रही हूँ, साथ में सैप ग्रीन है और वाइट है। इन्हीं थ्री बॉटल्स जो हैं हमारी, यही थ्री कलर कॉम्बिनेशन से मैं अभी नीचे वाली जो लीव्स है हमारी उसको पेंट कर रही हूँ। किस तरीके से पेंट करूँगी ये चीज़ें ध्यान से देखिएगा, आपको बहुत ईज़िली समझ आ जाएगा। अब देखिए ये तीन लीव्स मैंने पेंट की तो यहाँ पे मैंने लीव अभी ड्रॉ नहीं की थी, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे भी एक लीव होनी चाहिए, तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे पेंट और ब्रश से बना लूँगी। मैंने ड्रॉ नहीं किया था, बट यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ होना चाहिए, तो हम एक वहाँ पे भी बना लेंगे। और जहाँ जहाँ मैंने ड्रॉ की है अब उसको मैं इस तरीके से फिल करूँगी और शेड करूँगी।
ये जैसे कि मैंने आपको थ्री बॉटल्स दिखाई थी तो जो डार्कर शेड था हमारा सैप ग्रीन कलर था, वो अब हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे आप लाइनर ब्रश यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा और अब डिज़ाइन को हम कनेक्ट करेंगे। तो कहीं पे मैं लाइट ग्रीन यूज़ कर रही हूँ और कहीं पे डार्क। ये चीज़ें आपको तब बहुत अच्छे से समझ आती हैं जब आप वीडियो कम्प्लीटली वॉच करते हैं। और इसी तरीके से सारे कलर को यूज़ करते हुए हम वन बाय वन डिज़ाइन को कनेक्ट कर लेंगे। अभी इसमें मेन ट्विस्ट बचा हुआ है, वो आपको तब पता चलेगा जब मैं फ्लावर को पेंट करना शुरू करूँगी। तो देखिए, जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये मैंने डिज़ाइन बनाई है तो इसमें मैंने पेंट का भी इस्तेमाल किया है और रिबन का भी। तो आप कह सकते हैं ये पेंटिंग एंड एम्ब्रॉयडरी को हम मिक्स करके एक डिज़ाइन बना रहे हैं। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, अभी तो मैंने बस लीव्स बनाई और कनेक्ट किया है। आप इस तरीके से भी अगर इसको देखें तो ये डिज़ाइन कितनी प्यारी और एलिगेंट लग रही है, बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छी लग रही है। मैं यहाँ पे दे रही हूँ लीव्स को थोड़ा टचअप। अब आप देखिए ये जो हमारा क्रीम रिबन है और ग्रीन लीव्स हैं, ये ऐसे तो ओके ओके लग रहे हैं, ठीक लग रहे हैं। अब आप देखिए मैं इसमें आपको जो बताने वाली हूँ ट्विस्ट, मैंने जो आपको बोला था वो वीडियो में यहाँ पे आएगा। अब देखिए मैं क्या कर रही हूँ, मैंने एक ब्रश लिया है, फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे, और जो हमने एम्ब्रॉयडरी से फ्लावर बनाए थे रिबन से, मैं उस पर शेड दे रही हूँ लाइट पर्पल कलर से। और अब आप देखेंगे कि हमारा जो फ्लावर है शेड होते ही किस तरीके से डिज़ाइन में चेंजेस आते जाएंगे। यही आपको प्रोसेस बहुत ही ध्यान से देखना है। I am sure कि आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो अगर आपको ये चीज़ें अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जल्दी जल्दी से शेयर कर दें।
फ्लावर को शेड करने के बाद अब हमारा जो पराग का एरिया बचा हुआ है, वहाँ पे मैं डार्क पर्पल कलर फिल कर दूँगी। वन बाय वन हम तीनों फ्लावर में पराग के लिए इस तरीके से फिल कर देंगे डार्क कलर, और उसको थोड़ा सा सेट होने के लिए छोड़ेंगे। अभी हम पराग बनाएंगे, इसमें स्टेप्स हैं, लेकिन थोड़ा सा हम छोड़ेंगे, उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाऊंगी। अब देखिए हमारा कलर जो है वो सूख गया है, जो हमने डार्क कलर लगाया था। अब हम पराग बनाएंगे, उसके लिए येलो कलर यूज़ करूँगी और इस तरीके से आप इसको इसमें डॉट देना है। और इस तरीके से मैंने एम्ब्रॉयडरी प्लस painting से बहुत ही ब्यूटीफुल सी डिज़ाइन बनाई है। ये इसका कंप्लीट लुक देखिए मैं आपको अच्छे से शो कर दे रही हूँ। I hope कि आपको बहुत पसंद आया होगा। आपका जो भी रिस्पॉन्स है कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें। नेक्स्ट वीडियो में क्या देखना है ज़रूर बताएं। See you in the new video. Till then take care, bye bye.